ये चार समाज की बात आई थी, SC, ST, OBC और माइनॉरिटी। लेकिन इस चार समाज के अंदर जो परतें हैं, जो बारीकियां हैं, उनको भी थोड़ा सा वैज्ञानिक दृष्टिकोण से समझने की जरूरत है। वैसे तो OBC की आबादी लगभग 54 से 60% है, ये सभी लोग जानते हैं। लेकिन उसी OBC में एक वर्ग है EBC, extremely backward caste, जिसको अत्यंत पिछड़ा वर्ग कहते हैं, उसकी आबादी है लगभग 35 से 40% उसी 60% में से। उसके तरफ ध्यान मैं इसलिए आकृष्ट कर रहा हूं कि राष्ट्रीय पटल पर यह समस्या है और इस समस्या से अगर हम निजात नहीं पाए तो आने वाले समय में जिस शक्तियों की ओर इशारा कर रहे हैं हमारे पूर्व के वक्ताओं ने, प्रतिक्रियावादी ताकतें उसको हवा देगी और उसके आग के लपेट में हम सभी लोग आ जाएंगे और हमारा बहुजन समन्वय भी आ जाएगा। वैसे तो मंडल कमीशन की उपलब्धि पिछड़े समाज के लिए और भारतीय जनतंत्र में एक बहुत ही मूल्यवान चीज था, लेकिन उस समय के भी दो सदस्यों ने जब मंडल कमीशन लागू हो रहा था तो उस समय लोगों ने भी अपना आपत्ति दर्ज किया था। आपत्ति उनका यह था कि जिस तरह से बड़ी मछलियों का छोटी मछलियां आहार बन जाती है, उसी तरह समाज में स्तरीकरण जो है, सोपानीकरण जो है, कैटेगराइजेशन है, वह आवश्यक है ताकि बड़ी मछलियों का छोटी मछली आहार न बन सके। लेकिन उस समय के चेयरमैन साहब ने ध्यान नहीं दिया। नतीजा हुआ आज भी वह समस्या नासूर बनकर के खड़ी है। और यह इसका श्रेय और भी आता है कि बिहार के हमारे एक नेता थे आदरणीय मरहूम जननायक कर्पूरी ठाकुर जी। राष्ट्रीय राजनीति उन्होंने नहीं किया, लेकिन बिहार के अंदर उनकी राजनीतिक मिसाल आज भी कायम है और युगों तक कायम रहेगी। उन्होंने जो बिहार में आरक्षण लागू किया था, जिसको आज भारतीय जनता पार्टी उस तरफ है देख करके और विचार कर रही है कि उस तरह की आरक्षण व्यवस्था पिछड़ों में भी अति पिछड़ों का या सोपानीकरण किया जाए, उन्हीं का वो फार्मूला था जो आज कर्पूरी फार्मूला के नाम से OBC का आरक्षण जाना जाता है। मैं विस्तार में नहीं जाना चाहता, लेकिन इतना इशारा अवश्य करना चाहूँगा कि समय रहते अगर इन राष्ट्रीय समस्याओं को ध्यान नहीं दिया गया, हमारे सुबोध नारायण मालाकार साहब प्रोफेसर हैं JNU में, इस पर बहुत से विस्तार से चर्चा बिहार के अंदर भी रखते हैं और भी बहुत जगह रखते हैं। तो समय रहते इन राष्ट्रीय समस्याओं को अगर नहीं रखा गया तो यह जो हाशिए पर एक बहुत बड़ी आबादी है वह छूट जाएगी और आपका जो बहुजन समन्वय का जो परिकल्पना है वह साकार नहीं होगा। इसलिए मैं इन्हीं चंद बातों की तरफ आपको इशारा करते हुए अपनी बात समाप्त करता हूँ। जय भीम, जय।